नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम ctet एग्जाम 2021 के लिए पर्यावरण के ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे जिनसे संबंधित प्रश्न हर बार ctet exam में पूछा जाता है। तो आप लोग इस पूरे वीडियो को ध्यान से देखिए और सभी प्रश्नों को अच्छे से देखिए और उन्हें समझिए। पहला प्रश्न आपके सामने है, झूम खेती में अपनाई जाने वाली पद्धति के विषय में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पर झूम खेती के बारे में दोस्तों कुछ कथन दिए गए हैं, आपको इसमें से बताना है कि कौन सा कथन सत्य है। पहला है, एक फसल प्राप्त करने के बाद जमीन को कुछ साल तक ऐसे ही छोड़ देते हैं। तो बिल्कुल सही है दोस्तों, झूम खेती में क्या होता है कि जब एक फसल को काट लेते हैं तो उस जमीन को कुछ समय के लिए छोड़ देते हैं, वहां पर कुछ समय के लिए खेती नहीं करते हैं। यह पहला तो बिल्कुल सत्य है। दूसरा है, इस जगह जो बांस या खरपतवार उगाता है उसे उखाड़ कर जला देते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसे उखाड़ा नहीं जाता है, उखाड़ के नहीं जलाया जाता है, इसलिए दूसरा वाला तो बिल्कुल गलत है। तीसरा है, खरपतवार आदि को जलाने पर प्राप्त राख को खाद की तरह काम में लाते हैं, तो खाद की तरह काम में लाते नहीं हैं, यह भी जो है आपका गलत है। और अगला क्या है उसे भी देख लेते हैं। चौथा ऑप्शन है, जब इस जमीन में खेती की बारी आती है तो बीज छिड़कने से पहले इसे गहरा जोता जाता है। तो गहरा नहीं जोता जाता है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। जब जो है इस जमीन पर खेती करने की बारी आती है तो जमीन को हल्का सा खुरदुरा करके जो है बीज को छिड़क दिया जाता है, इसे गहरा नहीं जोता जाता है। तो यहाँ पे आपका दोस्तों डी ऑप्शन भी गलत है, सी भी गलत है, बी भी गलत है, केवल पहला ऑप्शन ही बिल्कुल राइट है। एक फसल प्राप्त करने के बाद जमीन को कुछ साल तक ऐसे ही छोड़ देते हैं। ठीक है, तो झूम खेती के बारे में ये चीज़ आप लोग जरूर ध्यान से देख लीजिए। झूम खेती की बात करें दोस्तों तो ये जो है कहाँ पे ज़्यादा की जाती है, ये पूर्वोत्तर भारत में की जाती है, याद रखिएगा। प्रश्न पूछा जाता है कि भारत के किस क्षेत्रों में की जाती है, तो भारत के जो है पूर्वोत्तर क्षेत्रों में की जाती है, जैसे कि नागालैंड और मेघालय में इसकी खेती की जाती है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। सभी प्रश्न ध्यान से देखिए। तो यहाँ पे केवल ए ऑप्शन ही दूसरा जो है सही है आपका। किसी पर्वतीय क्षेत्र में प्रेक्षण करने पर यह पाया गया कि लोगों ने अपने घर पत्थर, मिट्टी, लकड़ी और चूने से बनाए हैं। यह घर दो मंजिले का है। नीचे की मंजिल पर जानवरों को रखा जाता है और ज़रूरत का सामान, और स्वयं कहाँ रहते हैं, पहली मंजिल पर रहते हैं। और सभी घरों की छतें समतल हैं और इन्हें पेड़ों के मोटे तनों से बनाया गया है। यह पर्वतीय क्षेत्र नीचे दिए गए किस प्रदेश का भाग है, आपको यह बताना है। तो चारों विकल्प देखिए, आप लोग बताइए किस प्रदेश का भाग है यह, क्या जम्मू कश्मीर का है या अरुणाचल प्रदेश का या मेघालय का या हिमाचल प्रदेश का। तो आपका सही जवाब क्या है दोस्तों, यह जो है जम्मू कश्मीर का भाग है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा जम्मू कश्मीर के लेह में जो लोग रहते हैं वो जो है अपना घर कैसे बनाते हैं, पत्थर, मिट्टी, लकड़ी से बनाते हैं। और वहाँ के घर जो है दो मंजिले के होते हैं और नीचे के मंजिलों पर जानवरों को रखा जाता है और स्वयं कहाँ रहते हैं, पहली मंजिल पर रहते हैं। तो ये सब जो है जम्मू कश्मीर में आपका सही हो जाएगा, जम्मू कश्मीर भाग में आ जाता है। तो इससे संबंधित प्रश्न पूछा जाता है ctet exam में, कई बार पूछा गया है, इसलिए आप लोग इसे अच्छे से देख लीजिए। अगला प्रश्न अब हम देखेंगे, सभी प्रश्न ध्यान से देखिए।
आदिवासी हजारों साल पहले से कांसे की चीजें बनाते हैं। आज भी हमारे घरों में कांसे का उपयोग होता है। कांसे के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, आपको यह बताना है। यह तांबे और टिन का मिश्रण है, या यह एल्यूमिनियम और तांबे की भांति एक तत्व है, यह पीतल और तांबे का मिश्रण है, यह तांबे, जस्ता तथा एल्यूमिनियम का मिश्रण है। तो सही जवाब क्या होगा, आप लोग यहाँ ध्यान दीजिएगा दोस्तों। कांसे के विषय में आपको सही कथन बताना है। तो कांसे का पहला कथन देखिए, यह तांबे और टिन का मिश्रण होता है। किससे बनता है? तांबे और टिन का मिश्रण होता है। तांबे मतलब कापर, कापर और टिन का जो है मिश्रण होता है कांसा। दोस्तों कांसे का उपयोग आज भी होता है, यह सत्य है। इसका उपयोग जो है कहाँ किया जाता है? बर्तन बनाने और मूर्तियां बनाने में इसका प्रयोग किया जाता है। तो तांबे के विषय में यह जानकारी आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, नारियल डली हुई किसी भी करी के साथ उबला हुआ टैपियोका निम्नलिखित में से किस क्षेत्र का प्रिय भोजन है, आपको यह बताना है। तमिलनाडु, केरल, पश्चिम बंगाल, बिहार। इस प्रकार के प्रश्न आपको जरूर देखने को मिलेगा एग्जाम में। तो यहाँ पे आपका क्या सही है दोस्तों, याद रखिएगा, इसमें जो है आपका दोस्तों केरल बिल्कुल राइट है। ठीक है, केरल के लोग दोस्तों क्या करते हैं कि किसी भी करी के साथ उबला हुआ टैपियोका खाना पसंद करते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। सभी प्रश्न ध्यान से देखिए। आमतौर पर यह माना जाता है कि रात में जगने वाले जानवर या जागने वाले जानवर हर चीज को जिस रंग में देखते हैं वे रंग हैं। कैसे देखते हैं? काला और सफेद में देखते हैं, या बैगनी और नीला, या हरा और पीला, या नारंगी और लाल। तो यहाँ पे आप लोग ध्यान रखिएगा दोस्तों, रात में जागने वाले जो जानवर होते हैं वे जो है काला और सफेद में देखते हैं। कैसे देखते हैं? काला और सफेद में देखते हैं। तो पहला ही ऑप्शन यहाँ पे आपका बिल्कुल सही है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या पूछा है, ध्यान से देखते हैं। केचुओं को किसानों का मित्र माना जाता है, इसके लिए निम्नलिखित में से सही कारणों का कारणों को चुनिए। तो किसानों का मित्र क्यों माना जाता है, आपको यह बताना है। कुछ कारण बताए गए हैं, इनमें से कौन सा सही है आपको यह बताना है। केचुए मृत पत्तियों और पौधों को खाते हैं तथा इनके मल से जमीन उपजाऊ होती है। तो इनके मल से जमीन उपजाऊ होती है यह तो बिल्कुल सत्य है दोस्तों, इसको याद रखिएगा। और ये पत्तियों और पौधों को खाते हैं, यह भी सत्य है। ठीक है, ए ऑप्शन तो आपका सत्य है। केचुए खरपतवार खाते हैं जिससे मुख्य फसल की रक्षा होती है, तो खरपतवार ये नहीं खाते हैं, यह गलत है। यहाँ बताया गया कि पत्तियां और पौधे खाते हैं, ठीक है, और मृत पत्तियां और पौधे। तीसरा है, केचुए जमीन में छेद बनाते हैं जिससे जमीन पोली होती है। और क्या लिखा है, जमीन पोली हो जाती है, तो यह भी सत्य है। जमीन में जो है क्या करते हैं, केचुए छेद बनाते हैं जिससे जमीन पोली हो जाती है, जिसके कारण जो है जमीन में पानी और हवा जो है आसानी से मिल जाता है। चौथा है, केचुओं द्वारा बनाए गए छेदों से जमीन को आसानी से हवा और पानी मिल जाता है, यह भी सत्य है। तो डी वाला और सी वाला बिल्कुल सत्य है, बी ऑप्शन यह गलत है और ए ऑप्शन भी सत्य है। तो ए सी डी आपका बिल्कुल यहाँ पे सत्य है। केचुए के विषय में दोस्तों यह चीज आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ए सी डी बिल्कुल आपका सत्य है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे।
अगला प्रश्न क्या पूछा है, हमारे देश के मानचित्र में झारखंड कहाँ स्थित है, आपको यह बताना है। तो राज्यों की स्थिति से भी संबंधित प्रश्न पूछा जाता है। छत्तीसगढ़ के दक्षिण पूर्व में है या उत्तर प्रदेश के पश्चिम में है या पश्चिम बंगाल के पूर्व में है या उड़ीसा के उत्तर में है। तो ध्यान रखिएगा झारखंड जो है दोस्तों ये उड़ीसा के उत्तर में स्थित है, इसको याद रखिएगा और इससे संबंधित प्रश्न आप लोग जरूर तैयार कर लीजिएगा। तो झारखंड कहाँ है? उड़ीसा के उत्तर में स्थित है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित में से क्या पेट्रोलियम से प्राप्त नहीं होता है? यह भी प्रश्न पूछा गया है, ध्यान से देखिए। कोयला, डीजल, मोम या ग्रीस। तो देखिए ध्यान रखिएगा दोस्तों, कोयला जो है ये जो है पेट्रोलियम से प्राप्त नहीं होता है, तो पहला ऑप्शन इसमें आपका राइट है। बाकी आपका जो डीजल है, मोम है, ग्रीस है, ये तीनों जो है पेट्रोलियम से प्राप्त होते हैं। कोयला आपका पेट्रोलियम से प्राप्त नहीं होता है, पहला ऑप्शन सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से त्यौहार के उस समूह को चुनिए जिन्हें पूर्णिमा को मनाया जाता है। तो पूर्णिमा को कौन कौन से त्यौहार मनाए जाते हैं? दिवाली, महाशिवरात्रि, गुरु नानक जन्म दिवस, या फिर दिवाली, गुरु नानक जन्म दिवस या रक्षाबंधन, कौन कौन से मनाए जाते हैं आपको बताना है। होली, शिव, महाशिवरात्रि, बुद्ध जयंती या होली, रक्षाबंधन, गुरु नानक जन्म दिवस। तो इसमें आपका सही जवाब है दोस्तों चौथा ऑप्शन बिल्कुल राइट है। पूर्णिमा को आपका होली मनाया जाता है, रक्षाबंधन और गुरु नानक जन्म दिवस मनाया जाता है। याद रखिएगा होली, रक्षाबंधन, गुरु नानक जन्म दिवस ये पूर्णिमा को मनाया जाता है। अगला प्रश्न अब हम देखेंगे। अगला प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखित राज्यों के उस समूह में से किस एक समूह के समुद्र अरब सागर में है? यहाँ पे आपको बताना है कि राज्यों के समूहों में से किस एक समूह के समुद्र तट जो है अरब सागर में स्थित है, यह आपको बताना है। तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश या कर्नाटक, कर्नाटक, केरल या गुजरात, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, उड़ीसा, केरल, कर्नाटक, पश्चिम बंगाल। तो यहाँ याद रखिएगा दोस्तों आपका जो कर्नाटक राज्य है, कर्नाटक, केरल और गुजरात, ये तीनों जो है अरब सागर के समुद्र तट पर स्थित है। तो दूसरा ऑप्शन आपका यहाँ पे बिल्कुल सत्य है। अगला प्रश्न अब हम देखेंगे, सभी प्रश्न ध्यान से देख लीजिए। नेक्स्ट प्रश्न है, आप यक्स पर स्थित हैं, आपका विद्यालय वाई पर स्थित है। चलिए यहाँ पे हम यक्स लिखते हैं, आप यहाँ पर यक्स पर स्थित हैं, विद्यालय वाई पर स्थित है, उसको बाद में लिखेंगे। आपके घर से आपके विद्यालय तक जाने के लिए कोई सीधी सड़क नहीं है, अतः आप पहले ए पर जाते हैं जो यक्स के ठीक उत्तर में 30 मीटर दूरी पर है। तो यक्स के ठीक उत्तर में 30 मीटर की दूरी पर आपका ए है, तो ए पर आप पहुंच जाते हैं। चलिए यहाँ तक ठीक है। फिर आप बी पर जाते हैं जो ए के ठीक पश्चिम में है, तो ए का पश्चिम आपका इधर पड़ेगा, ठीक है, और ये कितना जाता है, 40 मीटर, 40 मीटर जाता है, बी पर पहुंचता है। इसके बाद फिर आप सी पर जाते हैं जो बी के ठीक उत्तर में है, तो बी का उत्तर ऊपर होगा और यहाँ फिर से आप 30 मीटर जाते हैं, ये सी तक आप पहुंच जाते हैं। इसके बाद क्या कह रहा है इसमें, अंत में आप वाई पर अपने विद्यालय पहुंचते हैं जो सी के ठीक पश्चिम में 40 मीटर है। तो सी का पश्चिम इधर है और यह 40 मीटर है, ठीक है, और वाई पर आप अपने विद्यालय पर पहुंच जाते हैं। अब आपसे पूछा गया है कि विद्यालय के सापेक्ष आपके घर की सही दिशा, यहाँ वाई पर जहाँ पहुंचे हैं यहाँ से आपको बताना है आपके घर की दिशा जो है किधर पड़ेगा। तो यहाँ से आप देखेंगे कौन सी दिशा पड़ रही है दोस्तों, ये जो है दिशा आपकी कौन सी है, ये दिशा दोस्तों आपकी जो है दक्षिण और पूर्व है। याद रखिए कौन सा है ये, दक्षिण और पूर्व। पहला ऑप्शन इसमें बिल्कुल आपका राइट है, दक्षिण और पूर्व यह जो है यक्ष पड़ेगा, आपका घर जो है दक्षिण में पड़ेगा, दक्षिण पूर्व में। चलिए अगला प्रश्न अब देखेंगे। अगला प्रश्न भी ध्यान से देखिए, यह भी प्रश्न कई बार पूछा गया है, मतलब कि इस प्रकार के प्रश्न जरूर पूछे जाते हैं। सेम टू सेम तो नहीं पूछता, लेकिन थोड़ा सा डाटा चेंज करके बाकी सब सेम ही रहता है, ठीक है। औसत चाल से हर बार प्रश्न पूछा गया है, तो इसको आप ध्यान से देख लीजिए। इसमें जो है पूछा गया है कि कोई लड़का मड़गांव से 30 जून 2019 को किसी रेलगाड़ी में सवार हुआ। यह रेलगाड़ी नौ बजकर पैंतालीस बजे मड़गांव से चली और अगले दिन सात बजकर पंद्रह बजे नगरकोइल पहुंची। यदि इस समय अंतराल में रेलगाड़ी द्वारा तय की गई दूरी 1140 किलोमीटर है तो औसत चाल बताइए। औसत चाल बराबर होता है कुल चली गई दूरी बटा कुल लगा समय। तो पहले क्या लिखेंगे, कुल चली गई दूरी हम लिखेंगे 1140 बटा लगा कुल समय। समय हमको नहीं पता है दोस्तों, तो समय हम जो है पहले निकाल लेंगे। नौ बजकर पैंतालीस मिनट पर आप चलते हैं, अगले दिन आप सात पैंतालीस तक चलते हैं। इस दौरान पूरा समय आप जोड़ेंगे दोस्तों तो कुल 21 घंटा 30 मिनट लगेगा, ठीक है। कितना लगेगा, 21 घंटा 30 मिनट। तो इसको आप लोग निकालिएगा, आसानी से आ जाएगा, ठीक है। 21 घंटा 30 मिनट को हम यहाँ पे लिखेंगे 21.30 मिनट लिख सकते हैं। तो अब जो है इसी समय से हम इसमें भाग कर देंगे। 1140 में हम क्या करेंगे, 21 घंटे 30 मिनट से भाग कर देंगे, मतलब कि 21.30 से भाग कर देंगे। तो चलिए भाग करिए, दशमलव के बाद जो है तीन है, उसके बाद जीरो है, दशमलव बाद जीरो कोई महत्व नहीं होता है, इसको काट देते हैं। अब हमको दशमलव अगर हटाना है तो दशमलव हटा सकते हैं। तो कैसे भाग करेंगे, 1140 ऊपर लिखेंगे, दशमलव हटा देंगे तो 213 बन जाएगा। अब 213 से हम 1140 में भाग करेंगे दोस्तों तो हमारा कितना आ जाएगा, हमारा आ जाएगा थोड़ा दशमलव में आएगा, आप लोग कैलकुलेशन करके देखिए तिरपन दशमलव पाँच दो आएगा, ठीक है, किलोमीटर। तो तिरपन दशमलव पाँच दो को हम क्या लिख सकते हैं, तिरपन दशमलव पाँच दो को हम तिरपन लिख सकते हैं, तिरपन किलोमीटर प्रति आवर, ठीक है। तो यहाँ पे आपका आंसर जो आएगा वो है दोस्तों तिरपन किलोमीटर प्रति आवर। यहाँ पे दोस्तों इसको बताने का उद्देश्य केवल यही है कि इस प्रकार के सवाल पूछे जाते हैं, इसको आप लोग अच्छे से देख लीजिए, ठीक है। औसत चाल आपसे पूछा जाएगा तो औसत चाल का आप सूत्र लगाएंगे, कुल चली गई दूरी बटा कुल लगा समय, दूरी में आपको जो है कुल समय से भाग कर देना है, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। कैलकुलेशन आप कर सकते हैं, गुणा भाग इतना आप जानते हैं। अगला प्रश्न देखेंगे।
अगला प्रश्न ध्यान से देखिए, हमारे देश के एक जंगल में उस जंगल के लोगों को खेती के लिए जमीन ग्राम सभा द्वारा एक विशेष मात्रक में जिसे टिन कहते हैं आवंटित की जाती है। टिन क्या है आपको यह बताना है। क्या यह भूमि का मात्रक है जिसकी अभिकल्पना विशेष रूप से जंगलों के किसानों के लिए की जाती है? तो क्या यह भूमि का मात्रक है? तो आपका इसमें जवाब क्या होगा आप लोग बताइए। तो यह ऑप्शन तो गलत है, बिल्कुल यह सही नहीं है। यह वह भूमि जिसकी बीमाई सौ गुणे सौ एम है उसे हम टिन कहते हैं, यह भी असत्य है। वह भूमि जिस पर कोई किसान एक टिन बीज बोता है, वह भूमि जिसे कोई किसान एक टिन बीज उत्पन्न करता है। तो यहाँ पे आपका क्या सही होगा? चौथा ऑप्शन गलत है, तीसरा ही आपका बिल्कुल सत्य है दोस्तों। वह भूमि जिस पर कोई किसान एक टिन बीज बोता है उसे हम टिन कहते हैं। ध्यान रखिएगा, टिन जो है वह भूमि है जिस पर कोई किसान एक टिन बीज बोता है। इसे दोस्तों हम टिन खेती के नाम से भी जानते हैं। यह खेती कहाँ पर की जाती है अगर यह पूछा जाए तो आप कहेंगे भारत के पूर्वोत्तर राज्य में की जाती है, जैसे कि मिजोरम में। ठीक है, तो यह भी टिन के बारे में याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे, क्या पूछा गया है। नीचे दिए गए शहरों में से किस एक में रेत के पहाड़, जिन्हें रेत के टीले कहा जाता है, पाए जाते हैं? तो यहाँ पे आपका क्या सही है आपको यह बताना है, थिम्पू में, काबुल या अबू धाबी या बर्लिन। तो यहाँ पे पूछा गया है एक रेत के पहाड़ जिन्हें रेत के टीले कहा जाता है कहाँ पाए जाते हैं? याद रखिएगा दोस्तों, यह आपका अबू धाबी में पाया जाता है। ठीक है, अबू धाबी में दोस्तों दूर दूर तक रेत होते हैं, जो है रेत फैले होते हैं, दिखाई देते हैं। यहाँ पर हरियाली बिल्कुल नहीं होती है। यहाँ पे पेड़ जो होते हैं की बात करें तो इसमें जो है अबू धाबी में खजूर का पेड़ पाया जाता है, इसको याद रखिएगा। चलिए ये जो है अबू धाबी के बारे में हो गया। अगला प्रश्न देख लेते हैं, लास्ट प्रश्न है, ध्यान से इसको देखेंगे। हम सभी पुराने कुओं को देखते हैं जो अब सूख गए हैं। हमारे बड़े यह कहते हैं कि अब से लगभग 25 से 30 साल पहले इन कुओं में काफ़ी पानी था, परंतु अब ये पूरी तरह सूख गए हैं। निम्नलिखित में से कुओं के सूखने के संभावित सही कारणों को चुनिए। तो सही कारण आपको बताना है कि कुएं अब क्यों सूख रहे हैं या सूख गए हैं। देखिए, पहला है जिन झीलों या तालाबों में वर्षा का पानी इकट्ठा होता था अब वहां नहीं है। यह बिल्कुल सत्य है दोस्तों, इसी कारण जो है कुएं सूख रहे हैं। पेड़ों, कुओं और आसपास के क्षेत्रों की जमीन अब कोलतार या सीमेंट से ढक दी गई है। यह भी सत्य है दोस्तों, जो है कुओं के आसपास के क्षेत्रों को सीमेंट से ढक दिया जाता है, जिससे कि जो बरसात का पानी होता है वह कुओं तक नहीं पहुंच पाता है। तो यह कथन भी सही है, इसके कारण भी कुएं अब सूख रहे हैं। तो ए और बी तो बिल्कुल सत्य है। तीसरा चौथा क्या है उसको भी देख लेते हैं। कुओं का कोई उपयोग नहीं होता है क्योंकि हर घर में टोटियां हैं, तो हर घर में टोटियां हैं, इससे जो है कुएं सूख नहीं रहे हैं। ठीक है, यह असत्य है। चौथा है भूमिगत पानी को खींचने के लिए कई विद्युत मोटर चालित पंप लगाए गए हैं, यह भी सत्य है, इसके कारण भी कुएं सूखते हैं। तो ए बी ए, बी और डी, ये तीनों जो है बिल्कुल सत्य कथन है कुओं के सूखने के बारे में। तो कुओं के सूखने के बारे में कथन याद रखिएगा, इनसे संबंधित प्रश्न पूछा जाता है। तो यहाँ पे जो है कौन कौन सा सही है, ए, बी और डी, पहला ही ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट है। तो इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पे पंद्रह प्रश्न आपका कंप्लीट हो गया। इस प्रकार के प्रश्न दोस्तों आपको CTET एग्जाम में पर्यावरण अध्ययन विषय में जरूर देखने को मिलेगा, इसलिए आप लोग इस तरह के टॉपिक को अच्छे से तैयार करके जाइएगा। वीडियो दो-, दोस्तों आपको कैसा लगा आप लोग जरूर बताइए। अच्छा लगा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। अभी के लिए बस इतना ही, अब हम आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।